नमस्कार आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूँ आशीश कुमार वक्त हो गया है बिहार की 10 बड़ी ख़बरों का बिहार के मुख्यमंत्री नितिस कुमार ने आज बिजली की 4855 करोड की योजनाओं का उधगाटन और सिलान्यास करने के बाद विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि 2005 के पहले बिहार में बिजली की क्या इस्थिती थी और अब क्या है ये बात सभी लोग जानते हैं साथी उन्होंने कहा कि बियान देने वालों से दिल से पूछिए कि 2005 के पहले बिहार में क्या हाला थे और अब क्या है आपको बता दें कि जल्दी बिहार में विधान सवा चुनाओ होने जा रहे हैं जिसके मद्देनेजर बिहार के नितिश सरकार लगातार अपनी उपलब्दियों को गिनाने में लगी हुई है बिहार के समस्ति पूर जिले के विधान प्रखंड में दरजिया फुहा बांध के समीब आज दो पहर एक नाओ हादसे का शिकार हो गई नाओ में 12-14 लोग सवार थे और इस घटना के दोरान अधिकांस लोगों ने तैर कर अपनी जान बचाई वो इस घटना में तीन लोगों के लापता होने की बाद कही जा रही है लापता लोगों की तलास जारी है और मौके पर NDRF की टीम भी पहुँच चुकी है कोरोना काल में तमाम एहतियात और परतिवंदों के चलते भारतिय रेल नियमित यात्री गाडियों के संचालन को लेकर भले ही अभी कोई फैसला ना ले पाई हो लेकिन विसे इस ट्रेनों की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है खासकर उत्तरप्रदेश, बिहार और बंगाल रूट पर रेल गाडियों में भीर बढ़ेने लगी है इसको लेकर रेल बे संबंदित राज्जियों और ग्रिह मंत्रालियों के संपर्क है बिहार के दो सिक्षकों का राष्टिय सिक्षक पुर्षकार के लिए अंतिम रूप से चैन हो गया है केंदर सरकार के सिख्छा विभाग के स्कूल सिख्छा और सक्षर्टा विभाग ने सुक्रवार की राद करीब 9बजे अपने वेबसाइट पर राष्टिय सिक्छक पुर्सकार के लिए चैनित सिख्छों के सुची डाल कर इसे सर्वजनिक किया है बिहार से जिन दो सिक्षकों को राष्टे सिक्षक पुर्षकार के लिए भारत सरकार ने चैनित किया है उनमें से सारन के अखलेश पाठक और बेगु सराय के संत कुमार सहनी का नाम शामिल है बिहार विधान सभा आम शुनाओ की तयारियों को लेकर बिहार के मुख निर्वाचन पदादिकारी सुमवार को सभी जिलों के जिला निर्वाचक पदादिकारी सह जिला अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे ये बैठक वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से होगी और आधिकारिक सुत्रों के अनुसार इस बैठक में चुनाओं को लेकर मद्दान अस्थलों में की जाने वाली विवस्था, चनसभाओं को लेकर उपलब्द मैदान को चिन्नित करने, इवियम जांच, समीदा पर का कार्यत कर्मियों का ब्योरा एकत्र करने सहित विविन विश्यों पर चर्चा होगी, बिहार की राजानी पटना में कोरोना वाइरस से संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार कमी आने लगी है, साथी कोरोना के मरीज तेजी से ठीक हो रहे हैं, प्रसार्शन दौरा दी ग के कॉलेज रोड में शुकरवार की देर रात करिव साढ़े नौ बजे अग्यात बतमासों ने एक डॉक्टर के निजी क्लिनिक पर फाइरिंग कर दहसत पहला दी, फाइरिंग की सुचना मिलने के बाद नगर थाने की पुलिस मौके पर पहुँची और मामले की छान बिन की आपको बता दे कि पुलिस को घटना स्थल से पांच खोखा भी मिला है। जानकारी के मताबिक मौवाइल चोरी के आरोप में चार नावालिकों का मुंडन कर गाउं में गुमाया गया, साथी परतेक के परिवार से पांच-पांच हजार का आर्थिक जुर्माना भी वसू लागया है। आमले के सामने आने के बाद हड़कम मच गया। दरसल बच्चियों के पैदा होने पर मिलने वाली प्रोचाहन राशी के गवन के लिए इस पूरे प्रकरन को अंजाम दिया गया है। तो ये थी बिहार की दस बड़ी खबरे। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल मोवाइल न्यूस 24 को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ इस वीडियो को ज्यादे ज्यादे लाइक, शेयर और कमेंट करें। और देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए मोवाइल न्यूस 24